Hello friends, welcome to the family of smart school easiest way of learning. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे RRB NTPC LEVEL 6 के DV Schedule के बारे में। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक और RRB ने अपना DV Schedule है यहाँ पर जो अनाउंस कर दिया है, जो कि उसका जो DV Schedule है वो 6 अक्टूबर से स्टार्ट किया गया है और 11 दिन का यहाँ पर शेड्यूल फाइनल किया गया है। RRB Chennai का हमने देखा था कि मतलब 4 दिन का उन्होंने टाइम दिया था, 26 से 30 तक शेड्यूल किया गया था DV, लेकिन इस RRB ने 11 दिन का यहाँ पर अपना शेड्यूल फिक्स किया है यहाँ पर। तो इसके ऊपर ही हम साथ में चर्चा करेंगे कि जो RRB की जो रफ्तार थी, पहले कुछ समय हमने महीने पहले पहले देखी थी, 2-3 महीने पहले कि उसने एक रफ्तार पकड़ी थी जल्दी से, मतलब जैसे एग्जाम कंडक्ट हो रहे थे उसके एक हफ्ते के अंदर आंसर की प्रोवाइड की जा रही थी और विद इन 30 डेज वहाँ पर रिजल्ट उसका डिक्लेयर हो रहा था। लेकिन अभी जो RRB की रफ्तार है धीमी पड़ चुकी है, उसका साफ जो, जो उसका प्रूफ है हमें दिख रहा है इस चीज़ से कि जो DV Schedule है वो अभी तक आप देख सकते हैं कि 1 2 या मैक्सिमम 3 ही, मतलब जो ऑफिशियल अपडेट की मैं बात कर रहा हूँ वो ही सामने आए हैं अभी, जिन्होंने अपना ऑफिशियल जो अपडेट दे दिया है अपनी वेबसाइट पर कि इस डेट से इस डेट तक यहाँ पर DV Schedule किया गया है आपका। तो और उसके बाद हम बात कर रहे हैं कि Level 5 के रिजल्ट पर RRB अब चुप करके बैठ गया। हालांकि लास्ट नोटिफिकेशन में उसने यही बोला था कि जो रिजल्ट का प्रोसेस है, अंडर प्रोसेस है, उसको चल रहा है, उसका रिजल्ट पर हम बना रहे हैं। लेकिन अभी भी जो कैंडिडेट्स हैं Level 5 में जिनका ज़्यादा स्कोप है जाने का, तो उनके लिए ये बहुत बड़ी दुविधा का कारण बना हुआ है जो Level 5 के रिजल्ट पर अभी तक कोई अपडेट नहीं आया। तो चलिए सीधा चलते हैं जो RRB के जो ऑफिशियल नोटिस आया है, देखते हैं किस RRB ने यहाँ पर अपना जो DV Schedule है वहाँ पर जारी किया है। फ्रेंड्स, मैं आपको लेकर आ गया हूँ जो RRB के DV Schedule के जो आज जारी किया, आप देख सकते हैं यहाँ पर 20/9/2022 की डेट है और यहाँ पर आप देख सकते हैं rrb Ahmedabad। तो जो rrb Ahmedabad से जितने कैंडिडेट हमारे, उनके लिए यहाँ पर एक अच्छी खबर ये है कि उनका जो DV Schedule है वो यहाँ पर जारी हो चुका है। अब वो थोड़ा उनको जो रिलीफ मिलेगा कि वो अपना जो DV है उनको जो डॉक्यूमेंट्स चाहिए DV में वो उनको कंप्लीट करा सकते हैं और फर्दर प्रोसेस के लिए चल सकते हैं। तो देखते हैं हम जो इसमें शेड्यूल जारी किया है तो उसमें क्या क्या यहाँ पर मैंशन किया है। तो पॉइंट नंबर 1 पर देखते हैं, List of candidates shortlisted for document verification for the post of commercial clerk, uh, category number 1 and station master category number 2 was notified by result dated 7/9/2022 on the website RRB Ahmedabad. DV for these shortlisted candidate will be held on, यहाँ पर ये जो डेट है ये इसको नोट करेंगे आप, 6/10/2022 से लेके 17/10/2022, मतलब 11 दिन का यहाँ पर जो ये शेड्यूल किया गया है इनको। तो उसका रिपोर्टिंग टाइम जैसे मैंने आपको लास्ट में बताया कि चेन्नई की भी रिपोर्टिंग टाइम, अ, 8 से 9 के बीच में थी, तो यही टाइमिंग रहेगी ऑलमोस्ट नौ ए, अ, नाइन ए एम का यहाँ पर टाइम है। और RRB Ahmedabad जैसे कि बताया, जिस भी आप RRB में आपने अप्लाई किया है तो आपका जो DV है, मेडिकल है, और वहीं पर शेड्यूल किया जाएगा आपका। जो rrb Ahmedabad में ही ये अहमदाबाद जोन वालों का DV होगा वहीं पर उनको जाना है। Email SMS to this effect will be sent on the registered mail ID mobile number of the candidates advising them to download their e-call letters and traveling pass as applicable with further details and instruction to attend the document verification on the given date and time venue mentioned in the call letter. तो इसके बारे में अब ये हम देखते हैं कि इसका जो ई कॉल लेटर है या आगे क्या इसमें बताया गया है इसके बारे में। तो पॉइंट नंबर दो की बात करते हैं। Failure to report the document verification tantamount to rejection of candidature in case you are not able to attend the document verification on account of your you appearing in a university government examination or personal sickness, you are advised to send intimation of your own reporting along with reason to this office by mail, schedule date and time. तो देखिए यहाँ पे आपको रिलैक्सेशन दी गई है। तो रिलैक्सेशन आपको यहाँ पर ब्लॉक डेट की दे रखी है। तो जैसे मान लीजिए आप ये शेड्यूल जो टाइम है छः दस से लेकर सत्रह दस के बीच में इसको डीवी अटेंड नहीं कर पाते हैं, तो उसके लिए आप सिर्फ वही कैंडिडेट को एग्जम्पशन मिलेगी जो यूनिवर्सिटी या गवर्नमेंट एग्जामिनेशन में वहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं कहीं पर, तो यहाँ वो सिकनेस है तो सिकनेस का पूरा उनका मेडिकल जो उनकी हिस्ट्री बैकग्राउंड है और जो जिस टाइम में इस टाइम में अगर वो बीमार थे तो उनकी जो पूरी रिपोर्ट्स वगैरह वो साथ में चाहिए। तो आप उनको एक Rrb को मेल कर सकते हैं, मेल के थ्रू आप इंटीमेशन दे सकते हैं कि मैं इस रीज़न से ये जो डीवी अटेंड नहीं कर रहा हूँ। तो वो कैंडिडेट्स तो बाद में जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बीस दस दो हज़ार बाईस नौ बजे Rrb में with documentary proof in support of your not having been able to attend the document verification, सभी जो डॉक्यूमेंट्स चाहिए उसके साथ प्लस एक एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट जो चाहिए कि आपने जो शेड्यूल टाइम था छः से सात सत्रह तक उस टाइम के दौरान आपने डीवी क्यों अटेंड नहीं की थी, इसका जो वैलिड प्रूफ होगा वो लेकर आपने बीस दस दो हज़ार बाईस नौ बजे वहाँ पर आपने रिपोर्ट करना है Rrb में, ठीक है। You should report the e call letter for DV already issued, no separate e call letter for the block date will be issued. तो देखिए साफ मतलब होगा कि एक जो ईमेल सॉरी जो ई कॉल लेटर होगी आपको एक ही बार इशू हो जाएगी, आप वही डाउनलोड कर लेंगे, ब्लॉक डेट के लिए आपको सेपरेट कोई इशू नहीं की जाएगी, ठीक है। वही आपकी जो ई कॉल लेटर फर्स्ट सभी के लिए जो आएगी तो वही आपने डाउनलोड कर लेनी है, और आपको अगर ब्लॉक डेट में आपको डीवी देना है तो वही आपको एप्लीकेबल होगी, आपको एक्स्ट्रा वहाँ पर डाउनलोड नहीं, ना तो इशू होगी और ना आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी। चलिए पॉइंट नंबर थ्री की बात करते हैं। The short listed candidate for DV should produce all their relevant original documents as indicated in C N zero one oblique two thousand nineteen during DV along with two set of Xerox copy of A4 size as detailed in CEN and e-call letter. तो देखिए ऑलमोस्ट तो जो इन्होंने यहाँ पर बताया है कि जो नोटिस में डीवी के लिए जो उन्होंने बीस डॉक्यूमेंट बताए हैं जो हमने ऑलरेडी डिस्कस किए हुए हैं अपनी एक वीडियो में भी, उसकी पूरी की पूरी वीडियो है। हालांकि हमने थोड़े दिन पहले एक और वीडियो अपलोड की थी जिसमें rrbchennai ने जो कॉल लेटर इशू किया था उसमें चार एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट डाले गए थे, तो वो भी हमने डिस्कस कर ली थे चार एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से हैं। वही सभी के डॉक्यूमेंट्स चलेंगे, वही आप वीडियो देख लीजिए, मैं उसका जो लिंक है उसको प्रोवाइड करवा दूंगा आई बॉक्स में, आप एक बार उसको चेक कर लीजिएगा। जितने 24 के 24 डॉक्यूमेंट आपने पूरे वही तैयार करवाने हैं और साथ में इन्होंने स्पेशल मेंशन कर दिया कि दो सेट ऑफ जीरोक्स कॉपी ए फोर साइज पर दो सेट आपने बनवाने हैं, जितने भी आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं वो साथ में लेकर जाने हैं और प्लस दो दो सेट आपने एक्स्ट्रा लेकर जाने हैं साथ में। ठीक हो गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट नंबर फोर पर क्या बोला गया है। पॉइंट नंबर फोर की बात करते हैं, the candidates may note that after completion of DV they will send for medical examination at the nominated railway hospital located in the jurisdiction of the RRBs on the next date of DV. Accordingly, candidates have to come prepared for DV and medical examination. देखिए ये बात हमने आ, कुछ कैंडिडेट्स की क्यूरी थी उनको पहले ही बता दी थी कि जो आपका मेडिकल होगा on the very next day of जो डीवी होगा आपका उससे रखा जाता है। जिस दिन आपका डीवी होगा उसके नेक्स्ट डे आपका मेडिकल हो जाएगा। मान लीजिए जैसे अभी 11 दिन का ये शेड्यूल है आपका, आज मान लीजिए 10 बच्चों का डीवी हुआ तो वो 10 बच्चे नेक्स्ट डे मेडिकल के लिए चले जाएंगे और डीवी के लिए अगले 10 बच्चे आ जाएंगे। तो यही प्रोसीजर चलेगा आपका। तो मेडिकल भी उतने ऑलमोस्ट उतने ही दिन चलेगा, जितने दिन डीवी चलेगा उतने ही दिन वहाँ पर, क्योंकि उसी रेशो में कैंडिडेट वहाँ पर जाएंगे मेडिकल में। तो तो इसलिए जो भी कैंडिडेट डीवी के लिए जा रहे हैं वो प्रिपेयर होकर जाइए मेडिकल के लिए। अगर आपको कुछ कमी पेशी है कहीं पर थोड़ी बहुत, तो वो आप पहले ही रेक्टिफाई उसको करवा लीजिए। तो चलिए पॉइंट नंबर फाइव की अगर हम बात करते हैं तो it may be noted that merely calling a candidate for document verification doesn't entitle him her in any way to any appointment in the railways. The candidature of all the candidates is provisional and is liable to be cancelled at any stage of recruitment or thereafter in case of any discrepancy, inconsistency or deficiency in the date furnished by them or any malpractice on their part at any stage of recruitment process. तो देखिए इसका साफ मतलब यही ये बोला गया है कि आपको एक अगर हम डीवी और मेडिकल के लिए बुला रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमने आपको जॉब दे दी है। तो ये मेयरली जो प्रोविजनल होती है, तो प्रोविजनल ये कब तक फाइनल नहीं की जाती जब तक आपका डीवी डीवी से आपका ये सभी चीज़ें नोट की जाएंगी। जो भी आपने एप्लीकेशन फॉर्म में अपना फिल किया था हर एक चीज़, चाहे वो आपका नाम है, आपके माता का नाम है, आपके पिताजी का नाम है, चाहे आपकी डेट ऑफ बर्थ है, चाहे आपके मार्क्स हैं, कुछ भी अगर कोई भी जो आपने जो इन्फॉर्मेशन उसमें प्रोवाइड की है एप्लीकेशन फॉर्म में, वो जब तक वेरीफाई नहीं होगी और उसके बाद जब आपका मेडिकल फाइनल नहीं होगा तब तो तब तक आपको फाइनल सिलेक्शन यहाँ पर नहीं मिलेगी। ये जो आपने यहाँ पर चीज़ नोट करनी है और यही आपको rrb ने यहाँ पर बताया है। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। पॉइंट नंबर सिक्स की हम बात करते हैं। This is the last chance being given to you. Failure to report on the given date and time will lead to rejection of your candidature and no further correspondence will be entertain in this regard. तो देखिए ये जो जाहिर सी बात है छः दस से लेके सत्रह दस का आपको टाइम मिला है, ये फाइनल और लास्ट चांस है ये आपके लिए। अगर तो आप इसमें इंटरेस्टेड हैं rrb में, रेलवे में जॉब लेने के लिए, तो आप इस शेड्यूल डेट पर आ जाएं, अनलेस अनटिल आपको कोई ऐसा काम ना हो कि आपको एग्जामिनेशन देना है तो या फिर आप सिक सिक बेड पर हैं, मतलब आप बीमार हैं बहुत ज़्यादा, तो उस रीज़न में आपको एग्जाम्पशन मिल जाएगी। और 20 तारीख है ब्लॉक डेट आपके लिए। तो लेकिन अगर आप बीमार भी हैं तो अपनी एक पूरी मेडिकल हिस्ट्री बनवा लीजिए, डॉक्टर से लिखवा लीजिए, बेड रेस्ट उस पर लिखवा लीजिए, क्योंकि जब आपको अगर आपके पास वैलिड प्रूफ होगा तभी आपको एग्जाम्पशन मिलेगी, अदरवाइज आपको ब्लॉक डेट के लिए एग्जाम्पशन नहीं मिलेगी। तो यही मेन जो पॉइंट्स थे डिस्कस करने वाले। तो जो DV की अगर हम बात करते हैं, DV में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए उसके लिए मैं आपको लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा, आप एक बार उसको देख लीजिए और प्लीज़ उसको एज इट इज़ जैसे हम सीरियल में डिस्कस करेंगे उसको सीरियल वाइज आप लगा के और उसको दो दो सेट बनवा के अपने लिए तैयार रखिएगा। तो यही था आज की वीडियो में, आई होप आपको हेल्पफुल रहा होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर अभी तक आपने channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए channel को सब्सक्राइब करिए। मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thanks for watching.